हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 12.1 करेंगे, chapter 12 ratio and proportion, question number seven देखेंगे। Find the ratio of the following. A thirty minute to one point five hours. तो यहाँ पे मिनट दिया है और यहाँ पे हावर दिया है, तो हम हावर को मिनट में चेंज करेंगे। तो वन वन हावर हमारे क्या होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो वन पॉइंट फाइव हावर हमारे कितने हो जाएंगे, वन पॉइंट फाइव क्रॉस सिक्सटी, यानी कि इसको हम मल्टीप्लाई कर दें, ज़ीरो पंद्रह छिक्का नब्बे, यानी कि नाइन्टी। पॉइंट लगा देंगे एक डिजिट के बाद तो ज़ीरो हट जाएगा ये, तो ये हो जाएगा हमारा नाइन्टी मिनट्स। अब दोनों मिनट्स मिनट्स में हो गए, तो अब हम इनका रेशियो निकालेंगे। तो टू के पहले हमारा लिखा है थर्टी मिनट, तो थर्टी मिनट हमारा ऊपर आएगा, और टू के बाद लिखा है वन पॉइंट फाइव आवर, और वन पॉइंट फाइव आवर को हमने किस में बदल लिया है, मिनट में बदल लिया है। तो ये हमारे कितने हो गए, नाइन्टी मिनट्स। तो मिनट से मिनट कैंसिल हो जाएगा, तो थर्टी बाई नाइन्टी, तो यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो यहाँ बचा हमारा थ्री बाई नाइन। अब थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि वन बाई थ्री, यानी कि इसका आंसर क्या हो गया, वन बाई थ्री और वन रेशियो थ्री। तो इसका आंसर क्या हो गया, one ratio one by three, और हम ऐसे ले सकते हैं वन रेशियो थ्री। अब यहाँ पे है forty centimetre to one point five metre, तो हम क्या करेंगे, एक सी यूनिट बनाएंगे, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर देंगे। तो एक मीटर बराबर क्या होता है, सौ सेंटीमीटर होता है। तो वन पॉइंट फाइव मीटर हमारा कितना हो जाएगा, one point five cross hundred centimetre. तो हम जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन और ज़ीरो ज़ीरो दो ज़ीरो लगा लिया, और पंद्रह एकम पंद्रह हो गया। दशमलव हमारा एक डिजिट के बाद लगाया तो यहाँ लगा देंगे, तो और ये पॉइंट के बाद ज़ीरो लगाया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया वन फिफ्टी सेंटीमीटर। अब हमारा forty centimetre to one point five metre, और वन पॉइंट फाइव मीटर को हमने किस में चेंज कर लिया है, वन फिफ्टी सेंटीमीटर में। तो रेशियो में क्या होता है, जो टू के पहले लिखा है उसे हम ऊपर लिखते हैं, और टू के बाद हमारा लिखा है वन पॉइंट फाइव, तो ये हमारा आएगा डेनोमिनेटर में। तो हम लिखेंगे forty centimetre upon one fifty centimetre. तो यहाँ से सेंटीमीटर से सेंटीमीटर हट जाएगा और ज़ीरो से ज़ीरो भी चला जाएगा, तो क्या बचेगा, फोर अपॉन फिफ्टीन। क्या बचा हमारे पास, फोर अपॉन फिफ्टीन, और फोर अपॉन फिफ्टीन तो किसी से भी नहीं कटेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा four ratio fifteen, right. Next part देखेंगे, फिफ्टी फाइव पैसे टू रुपी वन। तो हम जानते हैं वन रुपी में हमारे कितने होते हैं, सौ पैसे।
तो एक रुपया हमारा किसके बराबर हो गया? सौ पैसे के बराबर। तो अब हमारा क्या है, हमें लिखना है फिफ्टी फाइव पैसे टू वन रुपये, यानी कि रेशियो का है टू से पहले वाला ऊपर आएगा, तो फिफ्टी फाइव पैसे upon one rupee. One rupee को हमने किसमें चेंज कर लिया है? पैसे में। तो हम लिखेंगे हंड्रेड पैसे, पैसे से पैसे कट जाएगा, तो ये बचा हमारे पास फिफ्टी फाइव बाई हंड्रेड। अब ये हमारा फाइव से कट जाएगा क्योंकि डिविजिबिलिटी का रूल कहता है लास्ट फर्स्ट डिजिट हमारी ज़ीरो और फाइव हो तो वो फाइव से डिविजिबल है, तो फाइव बन जा फाइव, फाइव बन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और ज़ीरो, तो ये हो गया हमारा इलेवन बाई ट्वेंटी। भाई फाइव से हंड्रेड को फाइव से भाग करेंगे तो पाँच दूनी दस और ये ज़ीरो बचा, ये कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं eleven ratio twenty, right. Next part है हमारा पाँच सौ M L to two litre, तो लीटर को हम एम एल में चेंज कर लेंगे। वन लीटर हमारा क्या होता है? एक हज़ार एम एल, तो 2 लीटर हमारा क्या हो जाएगा? Two cross one thousand M L, तो ये हो जाएगा हमारा, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे हम तो कितना हो जाएगा? टू थाउजेंड एम एल। अब दोनों एम एल एम एल में आ गए, तो टू से पहले हमारा M five, five hundred M L लिखा है, तो फाइव हंड्रेड एम एल हम ऊपर लिखेंगे, upon two thousand M L हम नीचे लिखेंगे। एम एल से एम एल कट जाएगा और एक जीरो से एक जीरो, दूसरे जीरो से दूसरा जीरो, तो बचा क्या हमारे पास? फाइव अपॉन ट्वेंटी। और फाइव अपॉन ट्वेंटी ये दोनों फाइव की टेबल में आते हैं, तो फाइव बन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी कि वन अपॉन फोर, और हम इसे लिख सकते हैं वन रेशियो फोर। तो यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।